ना बाल बचे ना खाल। जी हाँ, पूरे हिंदुस्तान में शायद ही कोई ऐसा घर होगा जहां पर किसी ना किसी फॉर्म में नारियल का इस्तेमाल ना होता हो। लेकिन हम सबके घरों में इस्तेमाल होने वाले नारियल के ये प्रोडक्ट्स कोकोनट इंडस्ट्री में तैयार कैसे किए जाते हैं, ये शायद ही पहले आपने कभी देखा हो। इसलिए ही आज हम आपको लेकर आए हैं इंडिया के कोकोनट हब तिप्टूर में और आपको दिखाएंगे कोकोनट इंडस्ट्री का शुरुआत से लेकर बिल्कुल एंड तक का ये अमेजिंग जीरो वेस्ट प्रोसेस, जिसे देखकर आप देखते ही रह जाएंगे। तो इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखिएगा गाइस, मजा आ जाएगा आपको। सबसे पहले पेड़ों से नारियल को तोड़कर लाने के बाद उसे 8 दिनों के लिए यहाँ पे स्टोर किया जाता है, जिससे कि बाहर वाली शेल से वो अलग हो पाए। 8 दिन सुखाने के बाद नारियलों को यहाँ पे लेके आया जाता है, जहां पे ये ऊपर वाली शेल इनकी उतारी जाएगी। इसके लिए सूखे हुए इन नारियलों को इस मशीन के ऊपर लगाया जाता है, जो कि इसकी बाहर की शेल को तोड़ देती है और अंदर से अपना ये नारियल निकलता है। इसी तरीके से जितने भी नारियल यहाँ पर आएंगे उन सबकी बाहर की शेल इस मशीन पर तोड़ दी जाएगी। ऊपर वाली जो शेल तोड़ी गई है उसे अलग इकट्ठा किया जाएगा और अंदर से जो नारियल निकले हैं उन्हें अलग इकट्ठा किया जाएगा। अब ये जो अंदर से नारियल निकले हैं इन्हें लिया जाएगा और इनके ऊपर जो छिलका लगा है उसे चाकू से यहाँ पे मैनुअली उतारा जाएगा और इसके अंदर का पानी अलग निकाल के इन्हें आगे भेज दिया जाएगा, जहां पर इन छिले हुए और पानी निकले हुए नारियलों को इकट्ठा किया जाएगा। और ये काम कोई एक बंदा नहीं कर रहा होता, यहाँ पर लगभग 50 लोग अलग अलग काउंटर पर यही काम कर रहे होते हैं। अब छीलने के बाद ये जो अपने नारियल इकट्ठे किए गए हैं इन्हें लेकर डाला जाएगा पानी के अंदर, जहां पे इन्हें धुला जाएगा। और पानी में धुलाई इनकी 3 बार होती है, मतलब एक बार पानी में डाल के धुलेंगे, वहां से निकाल के दूसरी जगह पानी में डाल के धुलेंगे। तो एक तरफ जहां अंदर से निकले हुए नारियल की धुलाई चलती रहेगी, वहीं दूसरी तरफ ऊपर से जो शेल अपनी तोड़ी गई थी उसको भी फेंका नहीं जाएगा, बल्कि इसे इकट्ठा करके यहां से आगे ले जाया जाएगा कोकोनट चारकोल और बारबेक्यू ब्रिकेट्स बनाने के लिए। साथ ही नारियल को छीलने के बाद जो पानी निकाला गया था उसे भी देखिए अलग इकट्ठा किया जा रहा है, जिससे यहाँ पे कोकोनट विनेगर बनाया जाएगा। जो छिले हुए नारियल अपने पानी के अंदर डाले गए थे धुलने के लिए, उन्हें अब पानी से बाहर निकाला जाएगा और यहां से बाहर निकाल के इन्हें इधर पलट दिया जाएगा, जहां पर आप देख सकते हैं पहले से ही कितना नारियल ऑलरेडी पड़ा हुआ है। सारे नारियलों को धुलने के बाद इधर ही डाल दिया जाएगा, जहां से फिर इन नारियलों को लिया जाएगा इन बड़ी बड़ी टोकरियों के अंदर और यहां से आगे भेजा जाएगा, जहां से इन नारियलों को लेकर डाला जाएगा मशीन के अंदर, जो कि इस नारियल को डेसिकेट करके इसका बुरादा या कोकोनट फ्लेक्स बना देगी। जैसे कि अभी इस मशीन में कोकोनट फ्लेक्स तैयार हो रही हैं, लेकिन ये जो कोकोनट फ्लेक्स यहाँ पर अभी तैयार हुई हैं, आप देखिए अभी ये गीली हैं। अगर ऐसे ही इन्हें मार्केट में भेज दिया गया तो इनमें कुछ दिनों के अंदर ही फंगस लग जाएगी और ये खराब हो जाएंगी। तो यहां से कोकोनट फ्लेक्स ली जाएंगी और इन्हें डाला जाएगा इस बड़ी सी मशीन के ऊपर। यहां पे आप देखिए कितनी सारी कोकोनट फ्लेक्स ऑलरेडी पड़ी हुई है और जितनी तैयार होती रहेगी वो सारी लाके इसी मशीन के ऊपर डाली जाती रहेगी। और यहां पे जो अपनी कोकोनट फ्लेक्स डाली गई है ये इस मशीन पे धीरे धीरे आगे जाएगी और इस मशीन के अंदर इसको सुखाया जाएगा, यानी कि इसके अंदर का मॉइस्चर बिल्कुल खत्म कर दिया जाएगा। आप देख सकते हैं कितनी बड़ी ये मशीन है और इस मशीन के अंदर जो कोकोनट फ्लेक्स जाएंगी वो 8 बार चक्कर काटेंगी और 8 बार घूमने के दौरान इनके अंदर का सारा मॉइस्चर खत्म हो जाएगा। वो इसलिए क्योंकि इस बड़ी सी मशीन के पीछे लगी है एक बहुत बड़ी भट्टी जिसके अंदर आप देखें कितनी तेज आग जलती रहती है। तो यहां से जो टेम्परेचर आएगा वो इनका सारा मॉइस्चर सोखकर बिल्कुल डिहाइड्रेटेड और सूखी कोकोनट फ्लेक्स बाहर निकालेगा। तो ये जो कोकोनट फ्लेक्स अब यहां पर बाहर आई हैं, इनके अंदर कोई मॉइस्चर नहीं है और इसलिए बिना किसी प्रिजर्वेटिव के भी ये 4-5 महीने आराम से चल जाएंगी। टेस्ट भी इनका बहुत अच्छा रहता है और ऑयल कंटेंट भी इनमें बहुत ज्यादा रहता है। तो ये तो बात हुई कोकोनट फ्लेक्स की, जो नारियल के ऊपर से शेल तोड़ के निकाली गई थी, उससे यहां पर बनाई जाएंगी बारबेक्यू ब्रिकेट्स। तो ये अपनी बारबेक्यू ब्रिकेट्स हैं जो कि तंदूर में, बारबेक्यू में, इन चीजों में इस्तेमाल की जाती हैं। इसी तरीके से जो हुक्के के अंदर चारकोल इस्तेमाल किया जाता है वो भी यहाँ पर बनाया जाता है और इन्हें यहाँ पे तैयार किया जाता है बिल्कुल नेचुरली सनड्राई करके। तो एक सिंगल चीज भी नारियल की मतलब यहाँ पे वेस्ट नहीं की जाती है। बाहर की शेल से चारकोल बनाया जाता है, नारियल के अंदर से जो पानी निकलता है उससे विनेगर बनाया जाता है। जो नारियल को छीलते टाइम छिलके निकाले थे उनसे भी यहाँ पे दीपम ऑयल बनाया जाता है और नारियल से यहाँ पर नारियल का बुरादा, Dessicated coconut और कोकोनट ऑयल बनाया जाता है। और ये जितनी भी चीजें यहाँ पे तैयार की गई हैं इन्हें आप डायरेक्ट अपने घर पे मंगा सकते हैं। उसके लिए मैं यहाँ पे वेबसाइट का लिंक डाल दूंगा नीचे, जहां से आप ऑर्डर कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको ये कोकोनट इंडस्ट्री की वीडियो बहुत पसंद आई होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और ऐसी और अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को फॉलो जरूर कीजिए।